दोस्तो हिंदी सिनिमा में कई ऐसी फिल्में बनी हैं जो आज भी लोगों के दिलों पर राज करती हैं और हमेशा करती रहेंगी फिल्म का हर सीन, डायलोग और किरदार लोगों के जहन में बसा हुआ है आज हम एक ऐसी ही फिल्म की बात करने वाले हैं जिसके एक किरदार को लोग कभी नहीं भूल सकते आज हम बात करने वाले हैं सार 1975 में आई फिल्म शोले में मौसी का किरदार निभाकर मशूर हुई अविनेतरी लीला मिश्रा के बारे में दोस्तों लीला मिश्रा अच्छाना की फिल्मों में आई थी और उनका फिल्मी दुनिया में आने का खिस्ता बेहत दिल्चस्प रहा है और इस वीडियो में हम उनकी जीवन की दिल्चस्प कहानी जानने वाले हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ समीर और आपका स्वागत अपने चैनल BNF इंडिया पर जहां आपको मिलती है मशूर लोगों की बायग्रफीज और उनकी जीवन से जुड़ी दिल्चस्प कहानिया तो अगर आप मारे चैनल पर नए हैं तो उसा भी सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आकन को दबाएं ताकि हमारी नए वीडियो आप देख सकें जैसे ही हम उन्हें अप्लोट करते हैं तो बिना वक्त गवाए चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो वैसे तो फिल्म शोले का हर किरदार कमाल का था और आज भी लोगों के जहर में बसा हुआ है लेकिन मौसी का किरदार भी लोगों को काफी पसंद आया था मौसी ओ जैके बीच की ओ मज़दार बाचीत का सीन आज भी लोगों के चेहरों पर हसी ले आता है अपने जमानी की मशूर अभी नेतरी लीला मिश्रा का जनम उत्तर प्रदेश के एक गाउं के जमिदार के घर पर हुआ था लीला को उस समय कोई शिश्र नहें मिल पाई थी क्योंकि उनके घर में लणकियों को पढ़ने की इजाज़त नहीं थी इसी वज़य से लीला मिश्रा की शादी भी बेहत कम उम्र में हो गई थी लीला की उम्र सिर्फ 12 साल की रही होगी जब उनकी शादी बरारस के रहने वाले प्रेम प्रसाथ मिश्रा के साथ कर दी गई थी शादी के कुछी सालों की भीतन लीला मिश्रा मा बन चुकी थी अपने जिंदिगी के 17 साल पूरे होने तक लीला मिश्रा दो बेटियों की मावन चुकी थी राम प्रसाद का सभाव बेहत खुले विचारवाला था वो किसी भी चीज़ को लेकर दबाव नहीं बनाते थे लीला को भी उन्होंने अपने फैसले लेने की पूरी अजादी दी हुई थी लीला के पती राम प्रसाद अक्सर बॉम्बे आया जाया करते थे बॉम्बे में ही राम प्रसाद के एक दोस रहते थे जो की दादत साहिब फॉलके के कमपणी में काम करते थे एक दिन वो राम प्रसाद के घर आए और उन्होंने लीला को देखा उनकी खुब सूरत और भोली से सूरत को देख कर उन्होंने अपने दोस्त राम प्रसाद को लीला को फिल्मों में काम कराने को लेका सरा दी पहले तो राम प्रसाद ने इस बात के लिए साफ इंकार कर दिया था लेकिन उनके मामा के समझाने पर वो मान गए इसके बाद राम प्रसाद और लीला दोनों ही बॉंबे के लिए रवाना हो गए जहां पहुंच कर दोनों ने ही अपनी अधाकारी शुरू की और फिल्मों में काम मांगने के लिए जाने लगे इन दोने की पहली फिल्म स्टार 1936 में एक साथ आई थी जिसका नाम था सती सन्नोचना इसमें राम प्रसाद ने रावन का किरदार निभाया था तो लीला ने मंदोदरी का रोल अदा किया था इस फिल्म में काम करने के लिए लीला को 500 रुबे मिले थे लीला मिश्र अपनी जवानी में बेहत खुबसूरत अभी नितनी थी लेकिन उन्होंने कभी भी कोई लीड रोल नहीं निभाया ऐसा नहीं था कि उनको लीड रोल आफर नहीं किये गई बल्कि उन्होंने करने से ही मना कर दिया था इसके पीछी की वज़ा कही जाती है कि लीला पराय मर्दों का छुना बिलकुल पसंद नहीं कर दी थी मिश्रा ने लगभग पांच दिशक तक फिल्मों में काम किया और इस दौरान उन्होंने 60 से अधिक फिल्मों में काम किया था जिसमें अनमोर घड़ी, आवारा, प्यासा, लाजवंती, शोले, पहेली, चेश्में बदूर और फिल्म नानिमा में निभाए गए उनके किरदार ने खुब सुर्किया बटोडी थी, इसी फिल्म के लिए एक्ट्रेस लीला मिश्रा को पहली बार 73 साल की उमर में बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड से नवाज दगया था, और फिर 17 जनवार 1988 को मशूर और खोसूरो तबिनेतरी लीला मिश्रा का निधन हो गया, तो दोस्त इसे के साथ मुलकात होगी आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक बने रहिए मारे साथ और देखते रहिए BNF इंडिया